हाय एवरीवन, आप सभी का स्वागत है SANJEEV SIR ITI के यूट्यूब चैनल में। हाय एवरीवन, आप सभी का स्वागत है SANJEEV SIR ITI के यूट्यूब चैनल में। जैसा कि यहाँ पे देख रहे हैं, एक फिगर आप लोगों के सामने बनाया है यहाँ पे triple riveted chain type lap joint. तो इसको हम लोग स्टेप बाय स्टेप बनाएंगे। देखिए आप लोग एग्जाम में ये 15 से 20 नंबर में आता है। जो मैकेनिकल ग्रुप से है वो भले आईटीआई के स्टूडेंट हो या पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट हो या बीटेक एमटेक कर रहे हैं, तो किसी भी ट्रेड से हैं जी या कोई भी जो मैकेनिकल विभाग के हैं जी, जो ऐसे स्टूडेंट, उनके लिए ये वीडियो प्रॉपर है। तो ध्यान से देखेंगे ये triple riveted chain type lap joint कैसे ड्रॉ करते थे, स्टेप बाय स्टेप हम लोग शो करेंगे। तो सबसे पहले देखिए ये छोटा सा हम लोग रफ किया है जी, बुक में काफ़ी छोटा दिया था आप लोग को, वो बुक में ज़्यादा समझ में नहीं आएगा, तो इसलिए हम लोग यहाँ पे छोटा सा रफ कर लिए। ये प्रॉपर सबका डायमेंशन दिखा दिया यहाँ पे। तो इस टाइप का हम लोग स्टेप बाय स्टेप बनाना स्टार्ट करेंगे जी, पेज पे ध्यान से देखिएगा। तो बिल्कुल बेसिक से आसान तरीका से बताएंगे आप लोगों को कि हाँ समझ आए। थोड़ा वीडियो लंबा होगा लेकिन घबराइएगा नहीं जी, आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप हर पॉइंट को विस्तार रूप से बताया जाएगा जी। क्लियर हो रहा है? तो सबसे पहले देखिए इस पार्ट को हम लोग अलग बनाएंगे। देखिए इसके पहले अगर वीडियो नहीं देखे रिविटेड टाइप से, रिविट का बहुत सारा वीडियो बनाए जी, जैसे सिंगल टैप रिविटेड होता है जी, फिर डबल रिविटेड होता है लैप जॉइंट का। तो जितना भी रिविट टाइप का रिविट से रिलेटेड जितना भी क्वेश्चन है वो सबका हम लोग प्रॉपर हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन बना चुके हैं जी। अगर वीडियो नहीं देखे तो जाइए चैनल पे विजिट कीजिए और वहाँ से वीडियो वॉच कीजिए। और सही और कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है तो उसमें कमेंट कीजिए उस वीडियो के नीचे जी, उसका जरूर समाधान किया जाए। इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले देखेंगे इसका देखिए मेजरमेंट टोटल दे दिया, ये कितना है जी, ये हाफ डी है, ये टू डी प्लस सिक्स है, ये भी टू डी प्लस सिक्स और यहाँ वन पॉइंट फाइव डी। तो इसका मतलब यानी डी, तो देखिए बहुत सारे क्वेश्चन में यहाँ पे तो डी का वैल्यू हम कितना लिया जी बीस। क्वेश्चन में डी का वैल्यूएशन किसी किसी क्वेश्चन में दिया रहता है, किसी किसी क्वेश्चन में नहीं दिया रहता। तो इस क्वेश्चन का प्रॉपर सॉल्यूशन ज्ञात करने के लिए आपको डी मालूम होना चाहिए। अगर किसी क्वेश्चन में नहीं दिया तो अपने से एक डी का वैल्यू अपने से फाइंड आउट कर लेते हैं। तो इसमें बीस तो हम भी डी का वैल्यू कितना लेते हैं जी, बीस ही लेकर चलते हैं जी। डी का वैल्यू हम बीस ले लिए। अब ध्यान से ध्यान से देखिए ये सेंटर लाइन शो हुआ है यहाँ पे, ये क्या जी एक दो तीन, तीन ठो सेंटर लाइन शो हुआ है। तो देखिए इस सेंटर लाइन के बीच में कितना टू डी प्लस सिक्स, फिर टू डी प्लस सिक्स या हाफ डी, सॉरी डेढ़ डी है जी। तो बीस का डेढ़, बीस इंटू डेढ़ कितना होगा जी, बीस डेढ़ तीस होगा। क्लियर हुआ? तो यहाँ पे आपका तीस एम एम। और देखिए उसके बाद ये टू डी है तो बीस दूना चालीस और छः छियालीस होगा। क्लियर है? फिर उसी तरह यहाँ पे भी छियालीस होगा। फिर ये डेढ़ डी है तो इसका टोटल कितना बीस डेढ़ है तीस। क्लियर होगा? तो हम इसी मेजरमेंट को ध्यान में रखते हुए यहाँ से इस पेज पर हम लोग ड्रॉ करेंगे जी। तो सबसे पहले तो हम एक लाइन यहाँ से हम लोग एक शो करते हैं जी। तो देखिए ये सब बनाने का प्रोसेस क्या है जी, पतला पेंसिल से, जो हमारा टू एच हो या फोर एच पेंसिल की सहायता से ये सब बनाना स्टार्ट करेंगे। ध्यान दीजिएगा एक लाइन हम लोग यहाँ से ड्रॉ कर लिया। अब लाइन ड्रॉ करने के बाद यहाँ से हम लोग दस बीस तीस मार्किंग कर लेंगे। उसके बाद देखिए फिर ये तीस मार्किंग करने के बाद कहाँ से जी, यहाँ से लेकर यानी यहाँ तक, फिर यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना छियालीस है, तो दस बीस तीस चालीस और छः छियालीस। क्लियर हुआ जी। फिर उसके बाद छियालीस होगा तो छियालीस दूना कितना हुआ जी, बानवे हुआ। तो यहाँ से देखिए दस बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर अस्सी नब्बे दो बानवे। क्लियर हुआ जी। उसके बाद यहाँ से देखिए ये वाला जो मार्किंग किया है जी, यहाँ से हम लोग यहाँ से इसका मेजरमेंट कितना रहेगा थर्टी, यानी तीस, एक दो तीन, यानी तीस एम एम। क्लियर हुआ जी।
देखिए ये क्या हुआ जी, एक दो तीन चार पाँच, पाँच मार्किंग कर लिए। तो कहाँ से, ये देखिए फर्स्ट में तीस है, उसके बाद छियालीस है, उसके बाद ये भी छियालीस और उसके बाद ये कितना है आपका, ये तीस। अब देखिए इस पॉइंट पे एक दो तीन, ये एक दो तीन, तीनों पे हम क्या करेंगे जी, सेंटर लाइन हम लोग शो करेंगे। तो सेंटर लाइन जैसे ये शो किया है ना जी, छोटा डैश बड़ा डैश छोटा डैश बड़ा डैश, तो उसी तरह हम लोग सेंटर लाइन शो करेंगे। हम ध्यान दीजिएगा ये तीन सेंटर लाइन हम लोग शो कर लिए। अब देखिए अब सेंटर लाइन शो करने के बाद देखिए यहाँ से एक हाइट गया है, ऊपर भी हाइट गया और नीचे भी हाइट। तो देखिए जितना डी का वैल्यू रहता है, डी का जैसे इसमें कितना है बीस, तो इसका आधा कीजिएगा तो कितना दस ऊपर लेंगे और दस नीचे, यानी ये क्या दस ऊपर और दस नीचे इसमें लिया गया, तो उतना भी हम लोग इसमें ले लेंगे जी, दस ऊपर और दस नीचे इस लाइन के जी। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे ये तो हम लोग इस टाइप का ये बॉक्स बना लीजिए। अब ध्यान से देखिए ये है, इसका भी क्या है जी, ये देखिए सेंटर लाइन के दस एम एम इधर है और दस एम एम है। ये कितना, ये किस पे डिपेंड करता है, ये डायमीटर पे जी। जितना डायमीटर अगर यहाँ पचास है तो पच्चीस एम एम इधर और पच्चीस एम एम इधर, सेम वहीं पे, यानी जितना डायमीटर उसका हाफ हाफ लेफ्ट और राइट साइड में होता है जी सेंटर लाइन। तो यहाँ पे सेंटर लाइन का हम लोग लेफ्ट, लेफ्ट और राइट, लेफ्ट और राइट में दोनों लेंगे, क्लियर है। तो ध्यान दीजिएगा ये वाला जिस तरह हम लोग यहाँ पे डार्क किए थे इसको भी हम लोग डार्क कर दिया। देखिए यहाँ पे जो ये इस टाइप का ये एरो बना है तो इस टाइप का एरो भी हम लोग इसमें इस तरह शो कर देंगे। शैडो, ये जो शैडो बना हुआ है जी, इस तरह का शैडो हम लोग इसमें शो कर देंगे। तो तो ये फाइनली क्या हुआ जी, हम इसको शैडो के, इसको देखिएगा यहाँ पे हम लोग शैडो कर दिए। देन शैडो करने के बाद अब अगले स्टेप में ध्यान से देखिए ये वाला जो सर्किल ड्रॉ किया गया जी, तो देखिए इसको सेंटर मानते हुए, फिर इसको सेंटर मान के, फिर इसको, फिर नीचे वाला पर्सन को शैडो सेंटर मानते हुए लिए। तो देखिए इसका मतलब क्या है, ये कितना लिया है जी, तो इसका मेजरमेंट होता है आपका जीरो पॉइंट जितना, जैसे देखिए एक पॉइंट ध्यान दीजिए, ये कितना यहाँ से यहाँ हाफ डी है, लेकिन उसका जीरो पॉइंट क्या होता है सेवन फाइव होता है जी। कितना होता है zero point seven five D. D का जितना वैल्यू होता है वहाँ इसका त्रिज्या होता है किसका जी, ये जो सर्किल यहाँ पे हाफ सर्किल है उसका। तो देखिएगा इसको कैलकुलेट कीजिएगा तो zero point seven five D का वैल्यू बीस, तो आपका आएगा पंद्रह एम एम। कितना आएगा जी, पंद्रह एम। तो पंद्रह एम एम का हम लोग कंपास में दूरी भर लेंगे जी, पंद्रह एम एम का हम लोग कंपास में यहाँ पे ध्यान से देखिए दूरी भर लिए जी। और भरने के बाद हम यहाँ से इसको सेंटर मानते हुए यहाँ से हम लोग यहाँ से एक हम लोग हाफ सर्किल ड्रॉ कर देंगे। क्लियर हो रहा है जी। सेम यहाँ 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 तीनों जगह सेम करेंगे। यहाँ पे देखिए प्रॉपर देखिए ध्यान से कीजिएगा और थोड़ा सा कंपास को क्या करें इधर उधर मूव ना कीजिएगा, लेफ्ट राइट थोड़ा सा बारीकी से ये सर्किल ड्रॉ करेंगे, क्योंकि गलत भी हो जाता है जी, क्योंकि हाँ, मेरा क्या है जी हम लोग का जो कंपास है वो इधर उधर हिल जाने के कारण थोड़ा सा रफ दिखता है। ये क्लियर। अब इसको हम लोग डार्क कर देंगे जी, ये वाला जो सर्किल ड्रॉ किया इसको हम लोग प्रॉपर थोड़ा डार्क कर देते हैं। तो ये फाइनली क्या हुआ जी, फाइनली हम लोग इसको क्या कीजिए डार्क कर दिए। देखिए ये सेम टू सेम प्रोसेस ये जो भी है आपका ये डायमेंशन बन गया। अब देखिए ये आकृति बन गया। अब यहाँ पे हम लोग प्रॉपर इसका डायमेंशन कर देंगे, को कि, कौन कितना है जी। तो देखिए ये वाला हम लोग एरो हेड से इसका ये कितना है हमारा टोटल डी है जी। क्लियर। तो ये डी है तो ये भी डी, ये भी डी होगा। क्लियर हुआ। अब ध्यान से देखिए ये वाला जो पार्ट है ये वाला, इसका कितना मेजरमेंट है, तो इसका भी हम लोग डायमेंशन यहाँ पे शो कर देंगे। यहाँ पे यहाँ से ये वाला पार्ट हम यहाँ से शो करेंगे। तो देखिए टू डी प्लस सिक्स है, फिर ये two D plus six, clear हुआ। अब देखिए इधर कितना गैपिंग है, यहाँ से हम लोग क्या लेंगे जी, ग्राफ लेंगे। तो यहाँ से हम लोग ग्राफ लेके फिर इधर भी, यानी लेफ्ट और राइट साइड दोनों साइड में हम लोग ग्राफ लेंगे। तो देखिए अभी फिलहाल इतना समझिए, और फिर नीचे हम लोग बनाते हैं जी इसको रहने। अब देखिए ये जो ग्राफ है ना, इसके थ्रू हम लोग यहाँ से हम लोग ग्राफ और फिर यहाँ से हम लोग ग्राफ शो करेंगे। देख रहे हैं ना यहाँ पे ये कहाँ से है जी, यहाँ से फिर यहाँ से। देखिए ये रफ किए हैं आप लोगों की समझने में परेशानी नहीं होगा जी। बुक में आप लोग देखिएगा तो काफ़ी आप लोगों को आउट ऑफ रेंज जाएगा जी, तो इसलिए आप लोगों को सहूलियत के लिए हम यहाँ पे बगल में बना दिए हैं जी। तो देखिए सबसे पहले इसको सेट स्क्वायर को हम लोग यहाँ पे बैठाएंगे और सेट स्क्वायर को बैठाने के बाद देखिए ये वाला जो सेंटर लाइन है, एक किसी भी एक सेंटर लाइन से हम लोग ग्राफ मिला लेंगे प्रॉपर। और मिलाने के बाद यहाँ से देखिए ये हमको सिर्फ डायमेंशन ही शो करना है जी, तो हम लोग शो कर लेंगे। देखिए और यहाँ से है इसको नीचे की तरफ हम ला लेंगे, क्योंकि इसको का, इसका काम है जी नीचे हम क्यों ले लाएँ तो इसको बताएंगे आगे चल के। फिर यही सेम प्रोसेस इधर भी हम लोग दिखाएंगे। यहाँ से ध्यान से देखिए ये वाला लाइन है जी, तो यहाँ से ये, फिर उसके बाद ये कॉर्नर देखिएगा यहाँ पे थोड़ा सा क्या है जी, फ्लैट है जी, तो इसी फ्लैटनेस को हम लोग शो किए हैं यहाँ पे। देख ध्यान से दे रहा है ना, ये वाला क्या जी फ्लैट में है यानी तिरछा में है, ये क्या है आपका प्रॉपर सीधा 90 डिग्री पे, ये तो फ्लैट में है, फिर यहाँ पे भी फ्लैट में है, इसलिए हम लोग दोनों का ग्राफ हम लोग नीचे शो किए। क्लियर हुआ। देन अगले स्टेप में ध्यान से देखिए ये जो है ना जी यहाँ से, तो इसको हम इधर भी एरो एक शो कर दे रहे हैं और सेम प्रोसेस इधर एरो, यहाँ से ये एरो हेड हो गया इधर, और फिर ये एरो हेड और उसके बाद ये एरो हेड। इसका मेजरमेंट क्या कितना है जी, 1.5 डी, इसका भी मेजरमेंट क्या है तो 1.5 डी। तो फाइनली हमारा इतना मेजरमेंट समझे। अब देखिए ये सर्किल है, ये जो सॉरी ये अर्धवृत्त है, तो इसका हम लोग डायमेंशन कहाँ पे शो करेंगे, तो देखिए चाहते हैं तो आप यहीं पे शो कर दीजिए, या इसका देखिए ग्राफ ऊपर की तरफ ले लेंगे। हम एक सर्किल का ही आपको सिर्फ बता देना है जी डायमेंशन, बाकी आप लोग बनाइएगा। यहाँ से हल्का सा ये हुआ और आपका यहाँ से ये हुआ, इसका डायमेंशन हम लोग यहाँ पे दिखा दे रहे हैं जी। तो देखिए मेरे पेज में थोड़ा क्या है डिस्टेंस का कमी है, पेज डिस्टेंस, तो ये कितना होगा। अब ये देखिएगा ये जब तीस है, ये कितना इसका डायमीटर तीस था, सॉरी बीस है, तो इसका भी कितना होगा जी हमारा, इसका 1.5 डी है जी। कितना होगा ये सर्किल का व्यास टोटल कितना 1.5 डी होगा, यहाँ पे लिख भी देते हैं। तो देखिए ये बीस है तो बीस डेढ़ तीस, तो इसको मेजर कीजिएगा तो हंड्रेड परसेंट ये अर्धवृत्त है जो हमारा तीस आ रहा है ना जी, पूरा मेजरमेंट में बनाया, तो यहाँ पे लिख देंगे 1.5 डी। तो फाइनली ये वाला पोर्शन क्या हुआ जी हमारा हंड्रेड परसेंट बन के रेडी हो गया। अब देखिए ये तो देखिए ये क्या था जी, triple riveted chain type lap joint, तो ये पोर्शन अब देखिए ये नीचे हम उसका ये ये वाला जो पार्ट है इसको हम लोग अब बनाना स्टार्ट करें। तो ध्यान से देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक ये ये सर्किल से यहाँ तक दस एम एम का गैप और ये फिर फाइव एम एम का, देखिए कहाँ से कैसे मिलाया गया जी। तो इसको प्रॉपर इसी तरह भी हम लोग सेम टू सेम वहाँ पे भी मिलाएंगे जी। अब ध्यान दीजिएगा ये लाइन हम लोग यहीं तक खींचे थे, तो इस लाइन को हम लोग आगे बढ़ाएंगे क्योंकि इसका कार्य है जी। तो देखिए ये जितना ये जो लाइन इस लाइन को हम लोग बढ़ाएंगे ये कितना हल्की लाइन होनी चाहिए जी, टू एच हो या फोर एच पेंसिल हो, दोनों में से किसी भी एक पेंसिल की सहायता से ही बढ़ाएंगे। क्लियर हुआ। तो यहाँ से फिर इधर भी हमारा राइट साइड वाला भी लेफ्ट साइड वाला भी ये जो लाइन है दोनों, तो इसको भी हम लोग आगे की तरफ बढ़ा लेंगे जी। क्लियर हुआ जी, क्लियर। दोनों साइड में हम लोग इसको इस कॉलम को इधर भी और इधर भी बढ़ा चुके हैं। अब ध्यान से देखिए आप लोग बताए हैं यहाँ से ये जो गैपिंग होता है ये कितना का, तो आप अपने से ले सकते हैं, आप पेज बड़ा है तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, पेज छोटा है तो आप कम भी ले सकते हैं। तो हम फिलहाल आप लोग को ध्यान में रखते हैं यहाँ पे दस एम एम, फिर यहाँ से भी दस और फिर यहाँ से भी दस, दस एम एम का गैप लिए हैं। देन लेने के बाद ध्यान से देखिए इधर का ये दो लाइन और फिर इधर का ये सिंगल लाइन यहाँ से अटैच हुआ है, तो इसको हम लोग अटैच करेंगे जी। इसको हम लोग क्या कर रहे हैं साइड में रख दे रहे हैं, आप लोगों को समझने में परेशानी नहीं होगी जी। तो इसको ध्यान से देखिएगा यहाँ से जो दो ये एरो है तो यहाँ से या फिर अब देखिए यहाँ से भी हम लोग एक ग्राफ शो करेंगे, देख रहे हैं ना यहाँ से ग्राफ शो हुआ है जी इस लास्ट पॉइंट से, फिर इधर का भी देखिए स्टार्टिंग पॉइंट से यहाँ से भी ग्राफ, तो हम यहाँ पे और यहाँ पे दोनों साइड में हम लोग ग्राफ शो करेंगे। तो ग्राफ देखिए कैसे शो करते हैं। सबसे पहले तो हम लोग सेट स्क्वायर को नीचे की तरफ प्रॉपर बैठा लेते हैं और उसका जो भी सेंटर लाइन लिए हैं जिसमें ध्यान दीजिएगा, इसमें से कोई भी सेंटर लाइन जो लिए हैं जी यहाँ पे बीच वाला से या लेफ्ट और राइट दोनों साइड में जो भी मेजरमेंट है उसको प्रॉपर एक बेस में रखने के बाद यहाँ से हम लोग प्रॉपर यहाँ से ये ग्राफ शो कर देंगे जी। क्लियर है, फाइनली इतना तक हो गया। देन यही काम राइट साइड में भी प्रॉपर कर देंगे, जिस टाइप से ग्राफ यहाँ पे शो किए हैं जी, तो राइट साइड में हम लोग ये आपका क्या हुआ, ये राइट साइड का ग्राफ हुआ, ये आपका लेफ्ट साइड का हुआ जी। क्लियर हुआ जी। देन इस सेट स्क्वायर को हटाइए अब, तो इतना तक क्लियर है। उसके बाद देखिएगा अब इस पोर्शन को कितना, यहाँ से आप लोग बोले हैं दस एम एम का गैप, यानी दस एम एम का गैप और ये कितना फाइव एम एम का गैप। मार्किंग कर लिए दो साइड में, दो एम दो जगह। यही सेम प्रोसेस इधर भी करेंगे, दस एम एम का गैप और ये आपका फाइव एम एम का गैप। ये शो करने के बाद यहाँ से देखिए अब इन दोनों को प्रॉपर एक दूसरे से मिलाते हुए यहाँ से ध्यान से देखिए, ये सभी देखिए हम किस पेंसिल से कर रहे हैं जी, पतली पेंसिल जो हमारी चलती हो उसकी ही सहायता से करेंगे। ऐसा होता है कि आप लोग मोटा पेंसिल का यूज करते हैं, जैसे एच बी हो गया, तो आपको प्रॉब्लम हो सकता है क्योंकि कोई लाइन में फ़र्क नहीं, नहीं दिखता है जी कौन किस पेंसिल से बनाया गया। तो ये क्लियर। अब देखिए इसमें इस टाइप का ये सिंबल बना हुआ है ये वाला, तो हम लोग इसमें भी सिंबल दो जगह, कहीं भी दो जगह बना देंगे। तो ध्यान से देखिएगा ये वाला इस टाइप से हम लोग, फिर यहाँ पे भी हम लोग ये शो कर देंगे, फिर नीचे भी है तो ये वाला हो गया, फिर यहाँ पे ये वाला पार्ट क्लियर हुआ जी। देन इतना होने के बाद अब देखिए इसको डार्क कर देंगे जी, तो इतना तक हमारा ये क्या हुआ जी, ये क्लियर। उसके बाद ध्यान से देखिएगा यहाँ पे इसका टोटल मेजरमेंट दिया three D, three D, one point five D, फिर वन पॉइंट फाइव डी। नीचे से ध्यान से देखिएगा तो वन पॉइंट फाइव डी और वन पॉइंट फाइव डी ऐड कीजिएगा तो थ्री डी हो जाएगा, थ्री डी और थ्री डी सिक्स डी और six D plus three D तो नाइन डी हो जाएगा। तो डी का वैल्यू कितना है जी, तो डी का वैल्यू हमको कितना मालूम है जी यहाँ पे, तो नाइन गुने डी का वैल्यू तो एक सौ अस्सी, नौ दूना अठारह, एक सौ अस्सी एम एम होगा। तो यहाँ से हम लोग एक सौ अस्सी एम एम पे हम लोग मार्किंग कर लेंगे। क्लियर है जी। यहाँ पे कितना का करेंगे जी, एक सौ अस्सी एम एम का मार्किंग, फिर यहाँ पे फाइव एम एम का गैप रखेंगे। क्यों, क्योंकि देखिएगा यहाँ पे भी नीचे भी दो ठो बना है जी ग्राफ, उसी तरह सेम प्रोसेस इधर भी करेंगे जी। तो एक सौ अस्सी एम एम पे मार्किंग, फिर यहाँ से फाइव एम एम पे ये मार्किंग कर देंगे। देन मार्किंग करने के बाद यहाँ से देखिए इन दोनों पर जिस तरह इसको मिलाया गया है ना जी, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा ये वाला पोर्शन जिस तरह, उसी तरह सेम टू सेम इसी पोर्शन को भी हम लोग प्रॉपर मिलाएंगे आपस में। ये वाला हम लोग कर लिए क्लियर। अब देखिए जिस तरह यहाँ पे हम लोग बनाए बनाए थे ऊपर सेम टू सेम, यहाँ पर भी हम लोग नीचे इस टाइप का हम लोग ये सिम्बॉल ये बना लेंगे जी। क्लियर हो रहा है जी। देखिए उसी तरह यहाँ से ऊपर से भी क्या है जी बना हुआ है, तो यहाँ से ये फिर एक और बना हुआ है जी, तो इस टाइप से। फिर इधर भी लेफ्ट साइड में भी आपका है, तो लेफ्ट साइड में भी हम उस टाइप का सिंबल बना देंगे दो ठो। अब देखिए ये लेफ्ट साइड और राइट साइड में दोनों साइड में हम लोग बना चुके हैं जी। देन बनाने के बाद अब इसको हम लोग डार्क कर देंगे तो काफ़ी बेटर क्लियर हो जाएगा जी। तो ध्यान से देखिएगा यहाँ पे देखिए ये वाला पोर्शन, इसको हम लोग यहाँ से ये एच बी पेंसिल की सहायता से हम इसको डार्क कर देंगे। सेम प्रोसेस ये बगल वाला को भी लाइन को इसको प्रॉपर डार्कनेस कर दीजिए। सेम प्रोसेस ये वाला भी जी, ये वाला लाइन भी इसको प्रॉपर डार्क कर देंगे। क्लियर है। देखिए सेम टू सेम ये क्या हुआ जी हमारा बन गया। देखिए अब इधर का ये जो डॉटेड है लाइन, इसको भी हम लोग इसको ऐसे सो, तो ये फाइनली क्या हुआ जी हमारा, देखिएगा यहाँ पे प्रॉपर हम इसको ऐसे इस टाइप से हम लोग दिखा दिए जी। अब देखिएगा ध्यान से ये वाला इधर का भी हम इधर देखिए इधर भी और इधर भी हम लोग शो कर दिए हैं।
तो देखिए ये आपका ये थी है, ये वाला देखिएगा यहाँ पे सभी में जाए। उसके बाद देखिए यहाँ से हाफ डी, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक हाफ डी पर हम लोग मार्किंग करके यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ से हम लोग सेंटर लाइन शो कर दिए हैं। क्लियर हुआ। फिर ये थ्री डी, फिर थ्री डी पे मार्किंग करके यहाँ से हम लोग यहाँ से एक सेंटर लाइन शो कर दिए। फिर ये भी थ्री डी था, यहाँ से थ्री डी, तो यहाँ से भी थ्री डी का हम लोग ये मार्किंग करके इसको क्या किया जी, सेंटर लाइन शो कर दिए। और बाकी नीचे बच गया सो आपका ये क्या हो गया जी, one point five D. Clear हुआ। देन इतना क्लियर होने के बाद अब देखिएगा यहाँ पे ये जो सर्किल इसमें शो हुआ है, तो ध्यान से देखिए ये सर्किल कहाँ कहाँ से आया है जी। तो देखिए ये जो बड़ा वाला सर्किल है वो किस पे डिपेंड करता है, यहाँ पे जो अर्धवृत्त है ना जी, यहाँ पे यहाँ से जो अर्धवृत्त ये बना हुआ है तो इस पर डिपेंड करता है। तो इसका देखिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, क्योंकि यहीं पे बहुत से हमारे ऐसे दोस्त हैं जो काफ़ी गलती करते हैं जी यहाँ पे जी, और बाद में बोलते हैं नहीं सर कि हमको नहीं समझ में आया चाहिए, वो बीस को बीस को बात बोलते हैं जी। तो ध्यान से देखिए ये जितना बड़ा वाला सर्किल है ना जी, तो वो कंपास में दूरी भर लीजिए यहाँ से, और उसके बाद हर सेंटर पे रख के हम देखिए यहाँ से फुल एक सर्किल ड्रॉ करेंगे। क्लियर हुआ जी। उसी तरह यहाँ पे भी हम लोग रख के क्लियर हुआ। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो ये पहले नौ को बड़ा बड़ा सर्किल हम लोग शो कर लेते हैं। तो ध्यान से देखिएगा यहाँ पे हम सभी सर्किल को बारीकी से हम लोग क्या कर रहे हैं जी, यहाँ पे हम लोग शो कर ले रहे हैं। ये सात नंबर था, ये आपका आठ नंबर हुआ सर्किल, ये हमारा नौ नंबर। क्लियर हो गया। तो ये हमारा क्या है नौ सर्किल, इसको चाहते तो क्या करेंगे थोड़ा सा डार्क भी कर देंगे। डार्क कर देने से ये इसी पेंसिल के में कवर आएगा जी। यहाँ पे ध्यान से देखिएगा हम सबको क्या कर दे रहे हैं जी, थोड़ा सा डार्क कर दीजिए। देखिए ये फ्री हैंड भी कर सकते हैं या कंपास से पेंसिल को लगा के आप ऐसे डार्क कर सकते हैं जी। तो ये फाइनली क्या हुआ जी हमारा, ये पूरा हमारा क्या हुआ, ये डार्क हो गया जी, ये नौ नौ सर्किल बन गया। उसके बाद देखिए अंदर में ये छोटा जो सर्किल है जी, ये जो छोटा सर्किल था ये किस पे डिपेंड करता है, तो देखिए इसका जितना ये क्या है जी डायमीटर है उतना ही का हम लोग क्या करेंगे, सॉरी जिसका इतना त्रिज्या है ये छोटा वाला का, तो इतना का हम लोग कंपास में दूरी भरेंगे। तो ध्यान से देखिएगा ये वाला दूरी भर लिए यहाँ पे, ध्यान से देखिए ये तो बड़ा वाला सर्किल का, और अंदर वाला जो डॉटेड से हिडन से जो दिखाया गया सर्किल डॉटेड लाइन से, तो हम लोग इसको ये कंपास यहाँ पे रखेंगे और यहाँ से ऐसे हम लोग सभी बड़ा जो भी सर्किल बड़ा बड़ा सर्किल है जी सबके अंदर हम लोग इस टाइप से हम लोग शो कर देंगे। क्लियर हो रहा है जी। तो ये हो गया सेम प्रोसेस, अब हर सर्किल के अंदर ये प्रोसेस करेंगे जी। क्लियर है। तो ये सभी सर्किल के अंदर क्या किए जी हम यहाँ पे ड्रॉ कर दिए। अब सेम यहाँ पे जी सातवां सर्किल जो है इसके अंदर भी सेम प्रोसेस सभी को ऐसे हम लोग शो कर देंगे। ध्यान से देखिएगा ये वाला, देखिए ये बनाते समय काफ़ी थोड़ा सावधानी बरतिएगा, क्योंकि क्या होता है जी हाथ इधर उधर हिल जाने के कारण थोड़ा फिगर में दिक्कत आ सकता है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। ये आपका फाइनली क्या हुआ जी हमारा, ये बन के रेडी हो गया। तो ये क्या हुआ हमारा टोटल बन के रेडी हो गया। तो देखिए ये बनाने के बाद नीचे लिख दिया जाता है जी ऑल डायमेंशंस, यहाँ पे ध्यान से देखिए all dimensions are in dot dot M M, यानी उपरोक्त फिगर में जो भी डायमेंशन दिखाया गया सभी के सभी क्या है जी मिलीमीटर में दिखाया। लेकिन एक पॉइंट नोट कीजिएगा, यहाँ पे हम लोग डायमेंशन शो कर दिए लेकिन इसके अंदर हम लोग डायमेंशन नहीं शो किए, तो इसको भी हम लोग शो कर लेते हैं जी। तो प्रॉपर ध्यान से देखिएगा, तो ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या हुआ जी, हमारा फाइनली क्या हुआ जी, हंड्रेड परसेंट ये बन के रेडी हो चुका। तो ओके फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट अगले क्लास में इसी तरह का और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर। और आपके पास कोई ऐसा क्वेश्चन हो जिसका सोल्यूशन आपको बनाने में प्रॉब्लम हो रहा है तो कमेंट कीजिए या मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कीजिए, उसका जरूर रिप्लाई किया जाएगा। तो ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर नेक्स्ट अगले क्लास में इसी तरह का और भी नेक्स्ट वीडियो लेकर।